لك شريف ولدي وين؟ سريع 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 يلعن ام السرعة. بابا ام الشغلة. خيسي.
पता है इस पॉइंट पे आके ना ये बंदे को तुम प्रो प्लेयर नहीं बोल सकते, इसको बुली बोलेंगे, क्योंकि यार ये बुली ही कर रहा है भाई, ये गेम प्ले नहीं हो सकता है। जिस तरीके से ये मार रहा है ये क्लियरली भाई बुली करना है यार अपने ओपोनेंट को। और जिस हिसाब से ये मार रहे हैं तुम्हें लग रहा होगा सामने वाला ओपोनेंट नूब है, लेकिन सामने वाला ओपोनेंट वो प्लेयर है जिसको pubg mobile ने 2022 में best player of the year का अवार्ड दिया था, और यह है PMWI की टीम, टीम फैल्कन्स के यूसुफ। और पता है मैं इस बंदे को एक बुली क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि इस बंदे ने कोई कसर छोड़ी ही नहीं इस गेम को मास्टर करने की। डेप्थ में तो इस प्लेयर के मैं बाद में जाऊंगा, पहले तुम इसकी जॉयस्टिक के ऊपर ही मास्टरी देख लो भाई। मतलब ऐसे नचा रहा है, सामने बंदा मारने को तैयार है, लेकिन ये नीचे खड़े होकर नचाता रहता है, नचाता रहता है, उसको एंगल ही नहीं मिलता है मारने का, और जैसे ही बंदा कूदता है वैसे ही ये पलट के उसको मार देते हैं। और joker fox actually उन बंदों में से है जिनको तुम बहुत ही कम देख पाओगे ऐसी परफॉर्मेंस देते हुए हर एक फॉर्मेट में, क्योंकि ये वो बंदा है जो TDM में भी फोड़ के रखता है और कंपेटिटिव में भी फोड़ के रखता है। और सबसे तगड़ी चीज मुझे लगती है जिस तरीके की मास्टरी, जिस तरीके की टिप्स एंड ट्रिक्स ये TDM में यूज करते हैं, वही सारी चीजों का ये यूज करके कंपेटिटिव में बंदों को ऐसे मारते हैं जैसे क्लासिक खेल रहे हो। इस बंदे को मैं सबसे ज्यादा स्मार्टेस्ट लोगों में से एक बोलूंगा जिसको मैंने देखा है खेलते हुए। मतलब इसका गेम सेंस यार कुछ ज्यादा ही अलग है। TDM की ट्रिक्स कंपेटिटिव में चलती हैं, जैसे कि यहाँ पे देखो, अब एक ही बंदे ने DBS से तीन बंदों को डाउन कर दिया, सामने DBS है तो देखो क्या करते हैं,
لك بوش له دم تفله.
DBS عنده.
ما أقدر هدي.
पूरा वेट करा, पूरा रीलोड मारने दिया आराम से,
جاي تسوي زين.
حبيبي.
और फिर यही क्लच देख लो, भाई के हाथ में ग्रेनेड है, ठीक है, M416 के ऊपर 6x का स्कोप लगा हुआ है।
دمجين.
رجال يا رجال.
يا مجنون.
जैसे ही रियलाइज करा 6x का स्कोप लगा, कितना सा टाइम लिया देखो रेड डॉट पे स्विच करने के लिए। मूवमेंट इनकी रुकी भी नहीं, हल्का सा भी कि डिले हो जाए, आधे सेकंड के लिए भी नहीं बैठे होंगे, तुरंत ही स्कोप चेंज कर लिया, तुरंत उठ के मारा, तुरंत वापस आए, तुरंत दोबारा से स्कोप खोला, सारी गोलियां चिपका दी। बंदे में इतनी ज्यादा स्पीड है कि स्कोप भी अगर गलत लग रहा हो तो भी चेंज करने में जरा सा टाइम नहीं लेता है, रिदम ब्रेक नहीं करता है, सामने वाले को मौका ही नहीं देता कि साइड से एंगल भी बना ले। मतलब रुकावट इसके गेम प्ले में आती ही नहीं है। अगर ये मार रहा है तो इसकी एक्यूरेसी भी अफेक्ट नहीं होती, चाहे इसको स्कोप चेंज करना हो, बीच में रुकना हो, कुछ भी करना हो। तो तुम लोगों ने किराए पे घर देना तो जरूर सुना होगा, लेकिन क्या तुम जानते हो तुम अपना किराए पे इंटरनेट भी दे सकते हो और उसके बाद तुम पैसा कमा सकते हो। ये चीज तुम्हारे लिए पॉसिबल करता है हनी गेन। तो अगर तुम्हारे घर पे वाईफाई लगा हुआ है या फिर अनलिमिटेड डेटा वाला कनेक्शन है तो तुम अपना आराम से इंटरनेट भाड़े पे दे सकते हो हनी गेन को, जिसके बदले तुमको हनी गेन पैसा देगा और उस पैसे को तुम यूज कर सकते हो DTH के बिल्स, नेटफ्लिक्स, स्पॉटिफाई के बिल्स, मोबाइल के रिचार्ज करने में।
आपका कुछ भी एफर्ट नहीं होगा, सारा काम हनी गेन करेगा और आपको पैसे प्रोवाइड करेगा। इसके लिए आपको बस डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे टैप करके हनी गेन को डाउनलोड कर लेना है किसी भी प्लेटफॉर्म पे। अपने मोबाइल पे भी डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद स्क्रीन पे जो प्रोमो कोड आ रहा है उसको यूज करना है साइन अप के टाइम पे, जिससे आपको फ्री के पांच डॉलर मिल जाएंगे। हनी गेन आपके इंटरनेट से आपका कोई भी नुकसान नहीं करेगा, वो उससे डेटा गैदर करेगा वेब का, जिससे जो भी बिजनेस प्लेटफॉर्म्स होते हैं उनको आइडिया लगता है कि जो प्रोडक्ट वो सेल कर रहे हैं उसकी वर्ल्ड वाइड प्राइस क्या चल रही है और उनका प्रोडक्ट कोई चुरा के बेच तो नहीं रहा है। और जो आपके डॉलर बनेंगे वो एक लिमिट क्रॉस होने के बाद में आप पेपैल के थ्रू विड्रॉ भी कर सकते हो। तो जल्दी से चेकआउट करो हनी गेन। अब जिस स्पीड से ये बंदा गेम खेलता है उससे डबल स्पीड से ये बंदा अपना दिमाग भी चलाता है। जैसे देखो ये वाली क्लिप, पहले देखो यहाँ पे आके प्री फायर किया लेकिन बंदा नहीं निकला। उसके बाद में देख लिया बंदा कोने में ही है, तो यहाँ पे रुक के वेट करते रहे, उसको बेट किया और फिर जैसे ही वो बंदा निकला वैसे ही उसको मार दिया। और ये ऐसे रिफ्लेक्सेस दे रहा है जैसा रिफ्लेक्स लोग टीडीएम में देते हैं, क्योंकि टीडीएम में कॉन्फिडेंस होता है, मर जाओगे तो वापस आ जाओगे। क्लासिक में भी एक बार को तुम कम डरते हो, लेकिन ये बंदा भाई कंपेटिटिव में हाई टीयर की लॉबी, वहां की टी वन लॉबी में ऐसे पेल देता है बंदों को। चाहे टूर्नामेंट्स हो, स्क्रिम्स हो, इस बंदे को फर्क ही नहीं पड़ता है, ऐसे मुंह पे घुस जाता है यार दो दो बंदों के।
ورا الغرفة اللي قدام.
बंदे को जस्ट अभी स्पॉट करा, कोई नॉर्मल प्लेयर होता ना एडीएस खोल के मारता, लेकिन ये बंदा मारेगा टीडीएम की ट्रिक्स यूज करके।
جوكر.
اصبر اصبر اصبر.
सामने वाले बंदे को मारा और राइट से फुटस्टेप आते ही तुरंत लेफ्ट साइड में जाके बैठ गया।
حركة اصبر اصبر اصبر.
يا رجال. تيم ترى يا عيال. يا رجال.
بس بس ترى هذا.
अभी ये छह सेकंड में क्या क्या हुआ देखो। पहले एफपीपी स्विच करा, बंदे को मारा, फिर टीपीपी स्विच करा, फिर एफपीपी स्विच करा, फिर शॉट चलाए, फिर टीपीपी स्विच करा, फिर एफपीपी स्विच करा, फिर स्कोप खोला, स्कोप हटाया, बंदे को मारा, टीपीपी स्विच करा, वापस आया। और ये सब इतनी ज्यादा स्मूथली करा जैसे इसके लिए रोज की बात है ये। और इसकी मूवमेंट सामने से ऐसी लगती है कुछ। एक बार जिगल देखो, कितना ज्यादा मुश्किल है ऐसी मूवमेंट को ट्रेस कर पाना। बंदे ने जिगल के अंदर भी जिगल सा दे दिया, बीच में जिगल रोक दिया, शफलिंग सी कर दी और उसके बाद भी हेडशॉट कनेक्ट कर दिया। इसके बाद बंदे का कॉन्फिडेंस, एक्यूरेसी, स्पीड सब कुछ देखो यहाँ पे।
ولا ولد مو هيك ويا ولد. ولدي الولد سريع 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 يلعن ام السرعة.
और ये तो चलो फिर भी एक बेकार से बंदे के अगेंस्ट में था। इसकी hip fire accuracy, speed, movement सब कुछ यहाँ पे देख सकते हो किसी एक तगड़े प्लेयर के अगेंस्ट।
Expired!
Can you guys believe इस बंदे के मुंह पे बंदा था, इसने स्कोप खोला, स्कोप बंद करा, हेडशॉट कनेक्ट करा, क्राउच करा, दोबारा से गन चेंज करके अनक्राउच कर लिया दो सेकंड से भी कम के टाइम में। और वो भी प्रेडिक्ट करते करते नहीं मारा, बंदे को देखा कि वो आ रहा है, उसके बाद एडीएस खोला, हेडशॉट कनेक्ट करा, बैठ के वही सारी मूवमेंट कर दी और दो हेडशॉट कनेक्ट करके मार दिया। और सोचो अगर बंदे के तुम्हारे मुंह पे होते हुए तुम ये सारी चीजें कर पाओ तो तुम्हें जो आधा आधा सेकंड की ओपनिंग मिलती है ना, हल्का सा भी, जहाँ पे तुमको लगता है कि ओपोनेंट का गार्ड डाउन हुआ है, उसको तुम यूटिलाइज कर पाओगे और तुम्हारा गेम कितना ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। लेकिन ये सारी चीज़ें करने के लिए तुमको फाइव फिंगर कम से कम चाहिए लेआउट में, तभी तुम ऐसी ऐसी चीज़ें भी कर पाओगे कि तुम्हारे पाँच मीटर के डिस्टेंस पे बंदा खड़ा होगा और तुम उसको डैमेज दो अंदर आओ कर दोगे, वो भी तब जब वो प्री फायर मार रहा है, वो भी स्कोप खोल खोल के।
The blue
नहीं मतलब तुम खुद देखो यार क्या एक्यूरेसी है ये, स्लो मोशन में देखो कहाँ से मार के आ जाता है वापस कवर में, एकदम से हेडशॉट कनेक्ट करता है, वापस आता है, स्कोप खोल के खड़ा हो जाता है, कुछ भी कर देता है यार ये। अब मुझे पता है ऐसी सिचुएशन एक तो बहुत ज़्यादा कम होगी और बहुत सारे लोग इस पे ये बोलेंगे कि हम तो हिप फायर से ही मार देंगे इससे बेटर, लेकिन जितनी ज़्यादा ये टफ है मूवमेंट उतनी ज़्यादा आपको बेनिफिट कर सकती है, स्पेशली टीडीएम में इस तरीके से।
Cover me! Enemy down!
तुम पीक खोल के ऐसे बैठ जाओगे तो भी चाहे बंदा सामने तुम्हारे ना आए तो भी तुम इतने क्लीन मूवमेंट कर सकते हो, तुम हल्का सा कवर से बाहर जाओगे और तुम्हारी बहुत सारी बुलेट्स कनेक्ट हो जाएंगी। ये चीज़ इसीलिए इतनी ज़्यादा मास्टर करना मुश्किल भी है। अब सोचो ऐसी स्पीड, एक्यूरेसी, मूवमेंट सारी चीज़ें रखने वाले बंदे को अगर मिनी फोर्टीन दे दो और वो उसको भी मास्टर करके डाल दे तो तुम्हारे कंपेरेटिव में कितने ज़्यादा एडवांटेजेस बढ़ जाएंगे। मिनी फोर्टीन पे बंदा इतने फास्ट और इतने एक्यूरेट टैप्स मारता है, बंदे को सामने से मौका ही ना मिले। और केवल मिनी फोर्टीन नहीं, एस के एस भी इतने कंट्रोल में मार रहा है यार।
لا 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 جا طلق طلق جا طلق.
شوفوا.
272 मीटर्स का डिस्टेंस और टैप्स ऐसे मारे जैसे 10 मीटर मार रहा हो। और सारी हदें तो इस बंदे ने यहाँ पे पार कर दी।
Okay okay مو مشكلة بس اهم شيء من عندك ما في احد.
Knock knock بتجيب بتجيب أنا.
Nice. حلو.
तुम्हें लगेगा ठीक है यार 215 मीटर पे ही तो मारा है, लेकिन असली खेल यहाँ शुरू होता है।
يلا يلا. يمدي يبشه.
نوكين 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 شباب.
और सबसे क्रेजी बात यह है कि ये दोनों बंदे गाड़ी के पास में थे, अगर ये हल्का सा भी चूकते, हल्का सा भी कोई भी गोली मिस होती, लेकिन ना पहले बंदे को छोड़ा और दूसरा बंदा तो गाड़ी लेके भाग रहा था, उसको भी दो सौ चौंसठ मीटर पे मार दिया। अब क्लोज रेंज में मूवमेंट इतनी खतरनाक देता है, एक्यूरेसी, रिफ्लेक्सेस इतनी ज़्यादा खतरनाक है इसकी, लॉन्ग रेंज में डीएमआर इतनी ज़्यादा खतरनाक चलाता है, बची क्या मीडियम रेंज। मीडियम रेंज में आती है एम फोर वन सिक्स और तुमको लगता है जो बंदे ने एस के एस इतनी खतरनाक मास्टर करी हुई है वो बंदा एम फोर में कोई भी कसर छोड़ने वाला है।
وين وين وين؟
طيب.
यहाँ पे सबसे पहले तो डिस्टेंस 120 मीटर, उसके बाद में चलती हुई गाड़ी, उसके बाद में भी सीधी गाड़ी नहीं थी, ये हल्का सा टेढ़ी हुई है। गाड़ी सीधी सीधी नहीं गई, डायरेक्शन उसकी चेंज हुई, एंगल चेंज हुआ, फिर भी स्प्रे मिस नहीं हुआ। और यहाँ पे तो मीडियम रेंज भी नहीं है, डिस्टेंस देखो बस।
ما أقدر.
لا لا انت
نوكته نوكته نوكته.
206 मीटर पे लिटरली 10 गोलियों में निपटा दिया बंदे को। अब यहाँ पे पूरा सिक्स एक्स मार रहा है और यहाँ पे तो पूरा बंदा भी नहीं है, गाड़ी की जो खिड़की होती है उसके पीछे एक छोटा सा पिक्सल है।
يا لو يسار يسار عدد 25.
246 मीटर्स का स्प्रे जैसे कोई मजाक है, ऐसे बंदे को मार देता है चलते फिरते। एक घर से दूसरा घर चेंज करने में खतरा है। हाथ में डीपी है लेकिन फिर भी लॉन्ग रेंज में चल रही है M4 और उसके भी बर्स्ट पड़ रहे हैं और उसमें भी बंदा नॉक हो रहा है। कार स्प्रेज भी एकदम प्रॉपर कार स्प्रेज, ऐसे नहीं कि कोई बंदा तुक्के में आ गया स्प्रे में तो उतर गया। प्रॉपर जहाँ एम रखना होता है वहीं पे भाई का स्कोप खुलता है, फिर जहाँ पे ट्रेसिंग करनी होती है जिस एंगल में बिल्कुल वैसी ही चलती है। मतलब इस बंदे के गेम प्ले में शायद ही कहीं पे कोई कमी निकाल सकता है। पीएमसीओ जैसे टूर्नामेंट्स इस बंदे ने खेल रखे हैं, टीडीएम टूर्नामेंट्स में भी अच्छा खासा होल्ड रखा है, DMR, bolt action, AR, SMG सब बंदा चलाता है, close range, medium range, long range कुछ भी हो। और यही रीजन है कि मुझे joker fox दुनिया का सबसे कंप्लीट प्लेयर लगता है कि कोई भी चीज दे दो इसको, कोई भी फॉर्मेट, कोई भी गन, कोई भी स्कोप, कोई भी रेंज दे दो और ये बंदा बेस्ट पॉसिबल तरीके से ही परफॉर्म करता हुआ दिखेगा उसमें। And this is just beyond impressive, beyond words. मतलब शब्दों में भी यार तुम कुछ हद तक ही इसको बयां कर सकते हो, पूरे तरीके से एक्सप्रेस नहीं कर सकते हो। और फिएट्स के क्लचेस भी यार बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं लोगों को, तो राइट वाली वीडियो पे अभी क्लिक करो और दमन गेम्स को जरूर से चेकआउट करना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।